मैं वैसे कह रहा हूँ पहले ही मीडिया चैनल्स ने मोदी जी का फोटो हटा के नड्डा साहब का लगा दिया है तो उसी से एक इशारा मिल रहा है कि किसकी टीआरपी कहाँ जा रही है।
हाँ। आलोक शर्मा जी स्टूडियो में आए और मीडिया पर निशाना नहीं साधे ऐसा तो हो ही नहीं सकता है।
हम्म, हम्म, राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो।
है। संजय जी मैं सीधे आप।
खड़गे साहब दिखे नहीं क्या? एक सेकंड, खड़गे साहब नहीं दिखे क्या?
नहीं नहीं मुझे खड़गे साहब तो दिखे अंजना जी बिल्कुल दिखे।
दिखे?
मैं केवल ये कह रहा हूँ कि अगर जीत रहे होते तो मोदी जी का फोटो होता।
वाह, आप
मुझे लग रहा हार रहे हैं इसलिए नड्डा जी को बलि का बकरा बनाया।
एक एक।
दोस्तों, कर्नाटक में वोटिंग फाइनल होने के बाद सभी मीडिया वाले अपना अपना एग्जिट पोल दिखा रहे हैं और इसी बीच गोदी मीडिया का चेहरा भी देखने लायक है, लेकिन वो भी एग्जिट पोल में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही है। अब दोस्तों, इसी बीच मेन स्ट्रीम मीडिया की एक हरकत कांग्रेस प्रवक्ता आलोक शर्मा द्वारा पकड़ी गई है, जिसको लेकर सोशल मीडिया यूजर्स गोदी मीडिया का मजाक बना रहे हैं। वहीं हम आपको बता दें, अंजना ओम कश्यप, चित्रा त्रिपाठी और कांग्रेस प्रवक्ता आलोक शर्मा की ये डिबेट अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। दोस्तों, वायरल डिबेट में आलोक शर्मा ने कहा, वैसे भी मीडिया वालों ने मोदी जी का फोटो हटाकर नड्डा जी का लगा दिया है, इससे एक इशारा मिलता है कि किसकी टीआरपी ज्यादा आ रही है। वहीं दोस्तों, आलोक शर्मा आगे कहते हैं कि बीजेपी अगर जीतती तो मोदी जी का फोटो होता, वहीं अब बीजेपी की हार दिख रही है तो नड्डा जी को बलि का बकरा बना दिया है। दोस्तों, आलोक शर्मा की ये बातें सुनकर चित्रा त्रिपाठी और अंजना ओम कश्यप को मिर्ची लग जाती है। वहीं दोस्तों, हम आपको बता दें, अब से दो तीन दिन पहले भी कर्नाटक में अंजना ओम कश्यप अमित शाह की रैली में पहुंची थी, जिसको लेकर सोशल मीडिया यूजर्स ने अंजना ओम कश्यप को जमकर ट्रोल किया था। वहीं दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करते हुए कांग्रेस प्रवक्ता आलोक शर्मा लिखते हैं, जहां भाजपा जीतती है तो नरेंद्र मोदी जी का चेहरा आगे करती है और जहां भाजपा हारती है वहां चेहरा जगत प्रकाश नड्डा जी का लगाती है। कर्नाटक चुनाव का परिणाम भी इसी संदेश से जुड़ा है, जनता बहुत समझदार है। वहीं दोस्तों, इस वीडियो पर एक और यूजर लिखते हैं, आज दोनों कितना खुश हैं अपने पापा के चुनाव को लेकर। सच में हैरानी होती है ऐसे पत्रकारों की पत्रकारिता देखकर। इतना खुश तो ये कभी अपने माँ बाप का चेहरा देखकर भी ना होती होंगी। वहीं एक और यूजर लिखते हैं, चित्रा त्रिपाठी ने मन मार के जो मुस्कुराने की एक्टिंग की है उसके लिए दो रुपए एक्स्ट्रा बनते हैं। वहीं एक और यूजर लिखते हैं, बहुत बढ़िया, ये बात आपको हर गोदी चैनल पर बोलनी चाहिए कि कौन जीत रहा है, ये आप नड्डा जी की तस्वीर देखकर ही समझ सकते हैं। इसी पर एक और यूजर लिखते हैं, कर्नाटक में साहब का बुरा हाल हो गया, चालीस परसेंट कमीशन और गैस सिलेंडर का नमन। फिलहाल दोस्तों, आलोक शर्मा की इस बात को लेकर आप क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें comment बॉक्स में ज़रूर दें और ऐसी ही लेटेस्ट न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।